अस्सलाम वालेकुम and welcome to the third and the final vlog of Kia Sportage. जैसे कि लास्ट vlog में बताया था आपको कि भाई Kia Sportage का थर्ड vlog आएगा, उसमें हम कार मेंटेनेंस या car detailing के ऊपर बात करेंगे। यार इन शॉर्ट detailing बस यही होती है, गाड़ी के ऊपर जो वैक्स लग रही है उसको बाद में मलना होता है। बट नहीं, आपके भाई का जो ये शौक है ना, आपको डिटेल से बताऊंगा कि आपको वीडियो बोरिंग ना लगे। और अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो बनाने का मकसद यही होता है कि आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन शेयर की जाए। इससे ऐसी चीज़ें होती हैं जो अक्सर लोग ढूंढ रहे होते हैं और वीडियो देखने के बाद उनको शायद उसका सोर्स मिल जाता होगा और फिर आप लोग मेरे लिए शायद दुआ भी कर देते होंगे। इस वीडियो में एक छोटा सा टारगेट है कि भैया आपने 200 लाइक्स तो एटलीस्ट पूरे करके देने हैं। अब मैं गाड़ी की detailing कैसे करता हूँ ये मैं आपको स्टेप्स के अंदर बताऊंगा ताकि आपके लिए भी समझने में ज़रा थोड़ी आसानी हो जाए। स्टेप वन, स्टेप टू, जैसे आपको स्क्रीन पे इस वक्त नजर आ रहा है। गाड़ियों की detailing हमारे यहाँ पे इतना कोई सीरियस नहीं लोग लेते, ज़्यादातर वर्कशॉप पे गाड़ी दे देते हैं और वो आपकी गाड़ी को साफ सूफ करके वैक्स करके दे देते हैं। आपको उससे कोई सरोकार नहीं होता वो कौन सी वैक्स यूज़ कर रहे हैं और उसकी क्या प्रॉपर्टीज़ है। बट आज आपको डिटेल से खाली वैक्स नहीं बल्कि जितने गैजेट्स और एसेसरीज आप देखने जा रहे हैं, आपको मज़ा ना आया तो फिर कहना। Detailing का जो हमारा पहला फेज़ होगा ना, इसमें बात करेंगे गाड़ी अच्छे तरीके से धोते कैसे हैं। और गाड़ी को धोने के भी दो तरीके हैं, या पानी वाले पाइप से धो लो या pressure washer. अब पानी वाले पाइप से अगर आपने गाड़ी धोनी है तो दो बकेट्स ले लें, एक में शैम्पू कर लें, शैम्पू को अच्छी तरह फोम बना लें और एक बकेट में आप सिर्फ पानी डाल के रख लें, उसमें आपने अपना कपड़ा जो होता है ना वो निचोड़ना होता है, साफ़ करना होता है। और जो दूसरा तरीका है वो बड़ा ज़बरदस्त तरीका है, वो है pressure washer के साथ गाड़ी धोना। अब pressure washer वाला तरीका यार मेरा भी पसंदीदा तरीका है। इससे एक तो टाइम बड़ा सेफ होता है और आपका पानी भी सेफ होता है, क्योंकि ये अक्सर पानी की मिस्ट बना के बड़े प्रेशर के साथ मारता है, सारा चीकड़ गाड़ी के ऊपर से गंद उतार देता है। अब यार गाड़ी धोने के बाद उसको शैम्पू भी करना होता है, तो शैम्पू करने का तरीका pressure washer का थोड़ा डिफरेंट होता है। जो pressure washer की गन होती है ना, उसके आगे एक बॉटल लग जाती है जिसमें आपने शैम्पू वाला फार्मूला मिक्स कर लेना होता है और सिंपली अपनी गाड़ी के ऊपर स्प्रेड करना होता है। कहीं pressure washer के साथ ही बॉटल आती है, कहीं के साथ सेपरेटली बाय करनी पड़ती है। और इससे भी आपका शैम्पू काफ़ी सेव होता है और आप उन जगहों पे भी शैम्पू बड़े आराम से कर लेते हैं जहाँ पे अक्सर आपका हाथ नहीं जाता। अगर फोमिंग बॉटल्स की डिटेल में आप चले जाए ना तो यार आपको Pakistan में मिल जाती है नॉर्मल किस्म की, बट आपको अच्छी वाली इंपोर्ट ही करनी पड़ती है। ये बड़ी सस्ती सी फोमिंग बॉटल है बट बड़ी काम की है। मैंने साइकिल मोटर से खरीदी और वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर हर एसेसरी का लिंक भी मैं डाल दूंगा। इसमें आप इसका प्रेशर वर्टिकली, हॉरिजॉन्टली और साइज आप एडजस्ट कर सकते हैं बड़े आराम से। अब जितनी भी शैम्पू बॉटल्स होती हैं उनका फंक्शन एक ही होता है भाई, शैम्पू स्प्रेड करना आपकी गाड़ी पे। बट ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ या बड़ी खास किस्म की जो बॉटल्स होती हैं ना, उनका काम सिर्फ ये होता है ज़्यादा अच्छा फोमिंग करती हैं और ज़्यादा अच्छी झाग बनाती हैं। हो सकता है आपको इस चीज़ का नॉलेज हो या हो सकता है मेरी तरह आपको इस चीज़ का शुरू में नॉलेज ना हो। वो ये है कि भाई दो तरह की गाड़ियों के शैम्पू होते हैं और ये चीज़ बहुत सोचने समझने वाली है। एक तो गाड़ी के ऊपर से वैक्स और ईच एंड एवरीथिंग उतार देती है और एक शैम्पू होता है जिसे ph nuteral shampoo कहते हैं, जो कि आपने गाड़ी के ऊपर जो वैक्स की होती है ना उसको उतारता नहीं है, उसको अपनी जगह पर रखता है, बट गाड़ी के ऊपर चीकड़ वगैरह जो लगा होता है ना बस वो ढीला कर देता है। वैक्स के बारे में हम आगे जाके बात करेंगे, फिर आपको सही तरह समझ आ जाएगी। यार जिस तरह आपको बास्किन रॉबिन पे आइसक्रीम की वैरायटी मिलती है ना, इस तरह आपको ph neutral shampoos में भी बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी मज़ेदार किस्म की वैरायटी मिलती है chemical guys की तरफ से। और इसमें बहुत टाइप्स ऑफ शैम्पूज भी हैं। ये एक नॉर्मल डर्ट रिमूवल शैम्पू है। ये जो येलो कलर की बॉटल देख रहे हैं ये megiuers का वॉश एंड वैक्स है। ये शैम्पू प्लस इसके अंदर एक वैक्स की थोड़ी सी मिकदार होती है जो गाड़ी के ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर छोड़ देती है, जिससे आपकी गाड़ी भी प्रोटेक्टेड रहती है। एक इससे भी ऊपर शैम्पूज होते हैं डिफरेंट कंपनीज के, जिसको कहते हैं सेरेमिक वॉश एंड वैक्स। ये शैम्पू भी होता है और इसके अंदर एक सेरेमिक कोटिंग भी होती है। इसके बारे में डिटेल में आपको आगे जाके बताऊंगा। ये सेरेमिक कोटेड कार्स जो होती है ना, उनके लिए ये शैम्पू होता है। ऑब्वियसली जब गाड़ी के ऊपर शैम्पू किया होता है तो उसको सिर्फ पानी नहीं मारते थे, उसको मलना होता है। उसके लिए स्पेसिफिक किस्म का ये मॉप है, इसे कहते हैं नूडल मिट्स। ये जो नूडल्स की तरह ऊपर चीज़ें बनी होती हैं ना, ये आपके बम्पर की जो ग्रिल्स होती हैं उनमें बड़े अच्छे तरीके से सफाई करती हैं। अब चलते हैं एक इससे भी नेक्स्ट लेवल की चीज़ पे। car detailing के अंदर ना एक बड़ा फेमस ब्रांड है, उसका नाम है the car care company. वो Pakistan भी शिप करती है, बट एहतियात से रहिएगा, बड़ी ड्यूटियाँ बढ़ती हैं। यार ये कंपनी बड़ी कमाल की क्वालिटी की चीज़ें बनाती है। ये अल्ट्रा सॉफ्ट किस्म की मिट्स हैं और ये ब्रश है, जब आप गाड़ी धो लेते हैं उसके बाद बम्पर को और फेंडर को अंदर से साफ करना होता है, टायर को भी साफ करना होता है, उसके लिए बड़ी कमाल की चीज़ है ये। ये ऑटोस्पा कंपनी का ब्रश है, बहुत ही हाई क्वालिटी का प्लास्टिक यूज़ किया हुआ है और नायलन के बड़े हाई क्वालिटी के इसके बाल हैं। और उसके बाद यार ये इसकी जो हैंडल है ये डिटैच हो जाता है, आप आगे इसकी और एसेसरीज मिलती हैं वो भी लगा सकते हैं, लंबा हैंडल भी मिलता है। खैर अब चलते हैं ज़रा मिट्स की तरफ। यार मैंने काफ़ी प्रोफेशनल यूट्यूब कार डिटेलर्स को देखा है, वो ये यूज़ करते हैं और अली एक्सप्रेस पे चाइना ने भी अच्छी खासी इसकी कॉपियाँ निकाली हैं, बट मैंने वो तो नहीं यूज़ किया। मुझे तो यही था यार ओरिजिनल चीज़ देखूँ कैसी है। इसमें ये पैड है, बेसिकली इसमें मिट्स भी आती हैं, ग्लव्स भी आते हैं और यार कमाल है यार, ये तो हाथ में पकड़ के ही पता लगता है यार कि क्वालिटी किस चीज़ का नाम है। और इसमें थोड़ी सी इन्होंने पैडिंग भी की है और इसके बाल भी काफ़ी बड़े हैं। आगे क्योंकि हमने pressure washer पे भी बात करनी है तो उससे पहले हो सकता है आप इस चीज़ से वाकिफ़ हों। ये पानी का पाइप लगाने का एक थोड़ा सा जदीद तरीका है। Pakistan में एक देसी फार्मूला बहुत यूज़ होता है पानी का पाइप लगाने का, और वो बस यही होता है भाई टूटी के आगे पानी का पाइप लगा दो, ऊपर रस्सी बांध दो, भाई पानी का पाइप नहीं उतरेगा। और आपको दराज डॉट पी के से ये वाला फार्मूला भी मिल जाएगा। इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, दो पार्ट आपके ना पानी के पाइप के आगे पीछे लग जाते हैं और एक पार्ट आपकी टूटी के आगे लग जाता है। टूटी अगर आपकी सिंपल वाली है तो आप किसी प्लम्बर से चेंज करवा सकते हैं। अगर तो आप अपनी गाड़ी को पानी वाले पाइप से धोते हैं तो उसके लिए भी एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये कार्चर कंपनी का वाटर होज है और इसमें बड़े ज़बरदस्त किस्म के फीचर्स हैं। ये जो megiuers कंपनी की ceramic wax है इसके ऊपर हम बाद में आते हैं, पहले तो हम बात करते हैं कार्चर के वाटर होज पे। जैसे तो आपने थोड़ी देर पहले देखा होगा पानी वाला पाइप लगाने का एक जदीद तरीका, ये भी जो वाटर होज है उसी कनेक्टर के साथ कोई कनेक्ट होता है और इसके अंदर बेसिकली तीन मोड्स हैं। इसमें तीन मोड्स होते हैं, एक पौधों को पानी लगाने वाला, एक गाड़ी धोने वाला और एक नॉर्मल शॉवर मोड होता है। और अब आपके भाई का कार्चर का मुकम्मल सेट जो है ना कंप्लीट हो गया है। अब मेरा ये फिल्टर है जिसके साथ मैंने पानी वाला पाइप लगाया हुआ है। ये सिंपल सा एक फिल्टर है, पानी फिल्टर होकर pressure washer में जाता है, जरा pressure washer की एज बढ़ जाती है। और ये कोई कनेक्ट लगा हुआ है आगे जो मैंने दराज से खरीदा था। इसके अंदर जो स्प्रिंग मैकेनिज्म होता है ना, स्प्रिंग पीछे खींचना, आपने पानी का पाइप आराम से होता जाना, कोई रस्सी बांधने की जरूरत नहीं है। अब चलते हैं pressure washer की तरफ। ये कार्चर का K four electric pressure washer है जो कि लास्ट टेक रिव्यू 13.0 में आपने देखा था। Pressure washer on करने से पहले सबसे पहले इसको आपने पानी का कनेक्शन देना होता है।
उसके बाद एक पानी का इसका एग्जिट पॉइंट होता है जहाँ से ये पानी प्रेशर से बाहर फेंकता है। फिर वो वाला पाइप आपने इसकी गन के साथ लगाना होता है। फिर लास्ट में जाके आपने इसको पावर ऑन करना होता है। अगर आप पहले पावर ऑन कर देंगे ना, हर तरफ पानी के छट्टे बच जाएंगे। अब pressure washer की जो गन होती है ना, अगर आपने इसके आगे कोई चीज़ नहीं ना लगाई हुई तो ये नॉर्मल पानी निकाल रही होती है जिसे सिर्फ आप पौधों को पानी दे सकते हैं। अब कार्चर वाले क्या करते हैं, प्रेशर क्रिएट करने के लिए एक स्पेसिफिक टूल प्रोवाइड करते हैं जो आपने गन के आगे लगाना होता है और इससे अच्छा खासा प्रेशर क्रिएट होता है। अब ये ऑल इन वन गन है, इसके साथ आप अपनी गाड़ी भी धो सकते हैं और फर्श भी धो सकते हैं। इसमें प्रेशर आप अपनी मर्जी से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपने फर्श धोना है तो इसको आप फुल तेज कर लें, अगर आपने गाड़ी धोनी है तो इसको आप मिस्ट में कन्वर्ट कर लें, जो कि आप अभी देख रहे हैं। अब मुझे अक्सर डर लगा रहता था कि यार इतनी लंबी गन है, कहीं गाड़ी को बच गई ना तो अच्छा खासा स्क्रैच पड़ जाएगा। काली गाड़ी पे स्क्रैच नजर भी बहुत आता है। मैंने सैगल मोटर्स के ऊपर ये छोटा सा फार्मूला देखा, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का फार्मूला है। एक तो आपकी फंक्शन में उन्नीस बीस का फ़र्क भी नहीं पड़ता, प्रेशर भी सेम उतना रहता है। इसके आगे ये छोटे साइज़ के कनेक्टर लग जाते हैं, फोर्टी डिग्री, ट्वेंटी फाइव, फिफ्टीन, जीरो, ये पानी का प्रेशर मैनेज करते हैं। और मेरे पसंदीदा जो है ना वो ट्वेंटी फाइव डिग्री है। ना इसका प्रेशर तेज़ होता है ना स्लो होता है। इतना तेज़ प्रेशर भी ना हो कि आपकी गाड़ी का लेकर उतार दे और इतना स्लो भी ना हो कि आपको फ़ायदा कोई ना हो गाड़ी धोने का। प्रेशर जितना मर्जी स्लो या तेज़ हो, आपको इतनी एहतियात एटलीस्ट करनी चाहिए कि आपका और गन का फासला कोई डेढ़ से दो फुट का होना चाहिए। अब जिस चीज़ का मुझे जुनून होता है मैं अल्हम्दुलिल्लाह उसकी डिटेल में जाता हूँ। अब ये आप देखेंगे ना, ये एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, अली एक्सप्रेस से मैंने मंगाई है। इसे कहते हैं Grit Guard. इसको बेसिकली आप अपनी जो बाल्टी होती है ना, जो वॉश बकेट होती है, उसके अंदर रखते हैं। ये ज़मीन से भी दो ढाई इंच हाइट में होती है, ताकि जो कचरा होता है ना वो इसके नीचे ट्रैप हो जाता है। और फिर आपका जो कपड़ा होता है ना जिससे आप गाड़ी साफ़ करते हैं, उसके साथ ये कचरा कॉन्टैक्ट नहीं करता। और अब एक इससे भी बड़े मज़े की चीज़ है, शायद आपके लिए फ़नी होगी बट मेरे लिए बड़ी यूज़फुल थी। ये भी बेसिकली Grit Guard ही है, बट इसके साथ एक वॉल होती है, छोटी सी दीवार। वो भी क्या करती है यार, अक्सर आप जब गाड़ी पे कपड़ा मारते हो और उसको साफ़ करना होता है ना चीकड़ वगैरह को, तो जो आपकी एक गंदी बाल्टी होती है उसमें आप इसको रख लेते हो और इसके साथ कपड़ा रगड़ते हो, वो सारी डस्ट नीचे खींच के उतार के नीचे फेंक देता है। तो यार एक नेक्स्ट लेवल चीज़ थी, तो मैंने इसलिए इसमें इन्वेस्ट किया है। यार ये पार्सल मैंने अगस्त में ऑर्डर किया था और जाके मुझे मिला दिसंबर में। कभी कभी इतना भी टाइम लग जाता है, तो इसलिए उम्मीद नहीं हारनी चाहिए। अली एक्सप्रेस जिंदाबाद। यार ये बड़ी कमाल की चीज़ है और ये बेसिकली इसके नीचे टायर लगे हैं और देखने में बड़ी अजीब सी लगती है। ये गाड़ी को नीचे से शॉवर करने के लिए होती है। वैसे तो गाड़ी को पानी के पाइप से भी नीचे से साफ़ किया जा सकता है, बट यार ये एक लेटेस्ट नेक्स्ट लेवल चीज़ है और ये बाहर के मुल्क में तो बहुत यूज़ होती है, इवन workshops पे भी बहुत यूज़ किया जाता है इसको। तो I think आप भी एग्री करेंगे, वाकई टाइम सेविंग चीज़ है और टाइम इज़ द मनी. जैसे कि आपको पता होगा दराज डॉट पी के पे कार्चर का ना ऑफिशियल स्टोर है, बट उनके पास चीज़ें सिर्फ तीन चार ही रह गई हैं। लॉकडाउन के बाद उन्होंने कभी कोई चीज़ नहीं मंगाई नहीं। और ये मुझे पंद्रह मीटर का पाइप मैंने अगस्त में ऑर्डर किया था दराज डॉट पी के पे, ये भी दिसंबर में मुझे डिलीवर हुआ है। इसके साथ ही एक एक्सटेंशन है, ये भी वाटर टाइट एक्सटेंशन होती है, अगर और लंबा करना चाहें पाइप को तो और लंबा कर लें। एक बड़ा ज़बरदस्त चाइनीज़ ब्रांड है एम जी सी, अली एक्सप्रेस से मैंने उसके ऑफिशियल स्टोर से मैंने ये बाय की है foaming bottle. I would definitely recommend, अगर आपने pressure washer नहीं खरीदना तो ये ज़रूर खरीदें यार, ये उसका काम दे देती है।
इसमें जो ज़बरदस्त किस्म का फोम बनता है ना, वो कोई आम pressure washer भी नहीं बना सकता। आपने बॉइल्ड पानी डालना है इसके अंदर, क्योंकि बॉइल्ड पानी में शैम्पू सही तरह मिक्स होता है, उसमें सही तरह हवा भर लेनी है और हवा के प्रेशर के साथ ही सही फोम की झाग क्रिएट होती है। और ये चीज़ मुझे ना असल में मैंने यूट्यूब पे देखी थी। बेसिकली जितना थिक फोम हो उतना बेहतर होता है और बड़े महंगे pressure washer ये चीज़ बना के देते हैं। जितनी देर तक थिक फोम ऊपर रहता है वो सारी डस्ट कैच करता रहता है और आपकी गाड़ी नीट एंड क्लीन होती है, टाइम भी सेव हो जाता है और मटीरियल भी आपका अच्छा खासा सेव होता है। जैसे कि ये पहला फेज ही चल रहा है हमारे व्लॉग का और अभी भी हम यही बातें कर रहे हैं कि गाड़ी अच्छे तरीके से धोते कैसे हैं। अब बड़े मज़े की चीज़ें आ गई और ऑलमोस्ट एंड होने वाला फर्स्ट फेज का। अब सब चीज़ें Pakistan से नहीं मिलती, कुछ चीज़ें मंगानी पड़ती हैं और कुछ चीज़ें आपको नज़र आ रही होंगी अगले टेक रिव्यू के अंदर देखने वाली हैं और बड़ी तबाहियाँ उतारने वाली चीज़ें हैं। ये डब्बा मैंने इसलिए इस व्लॉग में खोला भी, इसकी कुछ चीज़ें इस व्लॉग के लिए भी हैं जो इस व्लॉग में मैं आपको दिखाऊंगा, बकाया टेक रिव्यू वाली। अब 95% नई चीज़ों का मुझे यूट्यूब से ही पता लगता है, चाहे वो टेक है चाहे वो car care है। ये टॉवल्स है the rack company के, आगे जाके मैं डिटेल से रिव्यू करता हूँ। पहले ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है डिटेल गार्ड की। मैंने जब इसका यूट्यूब पे रिव्यू चेक किया, साथ ही अमेजोन से दोस्त के घर ऑर्डर कर दी, दोस्त ने मुझे फिर Pakistan पार्सल करवाया। ये बिल्कुल आप अपने टायरों के कॉर्नर्स में रखते हैं, इससे क्या होता है जो पानी वाला पाइप होता है ना वो आपके टायर और ज़मीन के दरमियान आके फंसता नहीं है और आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होता, वरना आगे आगे आपको उसको रिलीज करना पड़ता है। और मैंने खुद पर्सनली महसूस किया गाड़ी धोते वक्त इस चीज़ से अच्छा खासा फर्क पड़ता है। यार सैगल मोटर डॉट पी के की तरह और भी car care की काफ़ी कंपनीज है Pakistan में, उनमें से एक बड़ी famous company auto hub dot P K. और ये आ गया हमारा वीडियो का फेज टू। इसमें हम बात करेंगे भाई गाड़ी धोने के बाद उसको ड्राई कैसे करते हैं और बड़े मज़ेदार चीज़ें हैं इसमें। यार ये जियॉन कंपनी के दो टॉवल्स हैं, एक शाइन के लिए है और एक ड्राइंग के लिए। ये मैं आगे जाके आपको सारा डिटेल से रिव्यू दूंगा। अब मैं आपको बड़े मज़े से एक्सप्लेन करता हूँ, जब आपकी गाड़ी गीली होती है, उस पर पानी खड़ा होता है, उसको आपने ड्राई करके उस पर शाइन कैसे लेके आनी है। वैसे तो ये गाड़ी के बोनट पर जितने भी कपड़े पड़े हैं ना, ये सारे माइक्रोफाइबर की कैटेगरी में आते हैं। और ये जिन पे मैंने हाथ रखा हुआ है, ये जो इन पे स्पेशल किस्म का टेक्सचर बना हुआ है ना, ये आते हैं माइक्रोफाइबर ड्राइंग टॉवल्स में। आपने कभी भी ड्राइंग टॉवल्स और शाइनिंग टॉवल्स में कंफ्यूज नहीं होना, ड्राइंग के लिए ड्राइंग वाला ही आपने खरीदना है। और ये टॉवल्स बने ही ड्राइंग के लिए होते हैं क्योंकि इनमें पानी सक करने की ज़्यादा कैपेसिटी होती है आम टॉवल्स के निस्बत। यूट्यूब के ऊपर मैंने सबसे अच्छे रिव्यूज़ जो देखे थे ना, वो ये चारकोल कलर का टॉवल है the rack company का। ये सबसे ज़्यादा पानी सक करता है और जब आप इसको खींचते हैं ना तो ये पीछे पानी का कोई एक ड्रॉप भी नहीं छोड़ता। तो अगर आप समझते हैं कि यार अमेज़न से बाय करना थोड़ा मुश्किल है तो Pakistan से इसका कोई सोर्स है तो जनाब ऑटो हब डॉट पी के जिंदाबाद। आपको सेम वही क्वालिटी की चीज़ जियॉन ब्रांड के अंदर मिल जाएगी, बट इसकी सिर्फ एक साइड के ऊपर माइक्रो फाइबर्स हैं, दूसरी साइड इसकी प्लेन है, बट क्वालिटी जो है ना इसकी वाटर कैप्चर करने की तबाहियाँ उतारने वाली है। इसका नाम आप कह लें जियॉन सिल्क ड्रायर है। ड्राइंग टॉवल मारने के बाद भी थोड़ा बहुत पानी ऊपर रह जाता है गाड़ी के, तो ये अल्फता से या सैगल मोटर से या ऑटो हब डॉट पी के और भी बड़ी वेबसाइट्स हैं, इस तरह के टॉवल्स बड़े आराम से आपको मिल जाते हैं। तो ये बेसिकली गाड़ी ड्राई करने का एक सेकंड स्टेप होता है। अगर इसको मार लेंगे तो ठीक है, अगर नहीं भी मारना तो फिर आप सीधा शाइनिंग पे चले जाएं। ये थर्ड प्रोसेस होता है गाड़ी ड्राई करने का। इसके लिए special microfibre shining towels use होते हैं। तो ये वाला स्पेसिफिक प्रोसेस होता है ना, मैं इसको थोड़े से प्रोफेशनल तरीके से करता हूँ और वो भी बड़ा सिंपल तरीकेकार है। एक स्प्रे मिलता है जिसे डिटेलर स्प्रे कहते हैं, वो आपने ऊपर छिड़कना होता है या मिस्ट करना होता है, उसके बाद आपने ऊपर कपड़ा मार देना होता है, उससे बड़ी ज़बरदस्त किस्म की शाइन आती है। और अगर आपने गाड़ी पे सिरेमिक कोटिंग की हुई है तो आप सिंपल डिटेलर की बजाय अगर आप सेरेमिक डिटेलर यूज़ करें तो वो ज़्यादा बेहतर है। और जैसे कि आपको पता है यार, दुनिया में जितने भी शौक हैं उनमें कोई सस्ते होते हैं कोई महंगे होते हैं। ये जियॉन का जो शशका है ना, ये थोड़ा एक्सपेंसिव है बट बहुत ही हाई क्वालिटी का और बहुत ही अल्ट्रा सॉफ्ट है। आजकल तो आपका भाई यही यूज़ कर रहा है शाइन मारने के लिए एंड पे। जैसे कि आपको पता है आपका भाई अपनी गाड़ी खुद धोता है, रात को काफ़ी टाइम हो जाता है कभी कभी, तो गाड़ी जो ड्राई करनी होती है ना वो बड़ा नाजुक प्रोसेस होता है, तो उसके अंदर ना हेडलाइट की ज़रूरत बड़ी चाहिए होती है। हेडलाइट्स तो बहुत मिल जाती हैं दराज डॉट पी के से भी, बड़ी अली एक्सप्रेस से मैंने ख़रीदी है, यूएसबी के साथ चार्ज होती है, माइक्रो यूएसबी के साथ। और रात के टाइम अक्सर पता नहीं होता किधर किधर पानी रह जाता है। सिलिकॉन प्रिंटिंग हुई है इसके इलास्टिक बैंड पर ताकि आपके सर के ऊपर से ये स्लिप नहीं होती जब आप काम कर रहे होते हैं। और ये जो लाइट है ना ये काफ़ी अच्छी खासी इसकी जो है ना 350 ल्यूमन्स है। नाइट कोर काफ़ी फेमस ब्रांड है, जैसे कि आपको पता है, इसकी बहुत ही हाई क्वालिटी की चीज़ें होती हैं। और अली एक्सप्रेस के ऊपर इसका अपना एक ऑफिशियल स्टोर है। अब लाइट की अगर हम लाइट मोड्स की बात करें ना तो पावर बटन दबाने से इसकी सबसे पहले जो रेड लाइट है वो ऑन होती है। ये बेसिकली हाइकिंग के दौरान यूज़ होती है। जो मेन इसकी लाइट है उसके अंदर तीन मोड्स हैं, एक लो ब्राइटनेस है, एक मीडियम, एक हाई ब्राइटनेस है। और नीचे इसके जो है ना यूएसबी पोर्ट बनी है, यहाँ पे आप माइक्रो यूएसबी की तार लगाते हैं और यहाँ पे तार लगाने के बाद ये ऑलमोस्ट दो तीन घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। जैसे कि Kia Sportage है और भी काफ़ी इस तरह की गाड़ियाँ जिनके फ्रंट बम्पर ग्रिल्स के अंदर या रियर ब्रेक लाइट्स के एजेस के पास पास काफ़ी पानी इकट्ठा हो जाता है। पानी कपड़े से निकाला नहीं जा सकता। अगर आप पानी नहीं निकालते तो फिर क्या होता है, जब आप गाड़ी चलाते हैं तो वो पानी बाहर आता है और अपने वाटर स्पॉट्स छोड़ देता है जो कि बहुत बुरे लगते हैं। और ये बड़ी छोटी सी बड़ी मज़ेदार किस्म की Washing मशीन है, गुजरांवाला की बनी हुई है। इसके अंदर मैं अपने जितने भी माइक्रो फाइबर्स और वॉश मिट्स होते हैं वो इसमें धोता हूँ। Washing मशीन के साथ ही मेरा Karcher K4 pressure washer पड़ा होता है। ये जो एयर कंप्रेसर है ये प्रोफेशनल एयर कंप्रेसर है। इसका जो पाइप है ये रिट्रैक्टेबल है, काफ़ी लंबी लेंथ है इसकी और इसके साथ आपको एक कंप्रेसर लगाना होता है। कंप्रेसर ऑलमोस्ट अठारह बीस हज़ार का आ जाता है। बेसिकली मैं गया था किया मोटर्स के ऊपर अपनी गाड़ी का जो फर्स्ट फ्री मेंटेनेंस चेक होता है थाउजेंड किलोमीटर्स पे वो करवाने। तो आपके भाई की नज़र पड़ी इस एयर कंप्रेसर पे, तो मैंने सोचा भाई मुझे भी इस तरह का चाहिए। हमारी क्योंकि सियालकोट में पसरूर रोड बन रही है जो हमारे घर के बाहर है और बड़े प्यारे मनाजिर होते हैं, हुंजा वैली, बाबूसर टॉप, हुंजराब पास, तो ये सब जो है ना घर में अच्छी खासी मिट्टी लेके आते हैं। गाड़ी खड़ी खड़ी गंदी हो जाती है और गाड़ी फिर मुझे हफ्ते में दो से तीन मरतबा धोनी होती है। गाड़ी के बाहर ये हाल है तो फिर आपको पता है अंदर तो ये हाल हो गई। तो कभी कभी भाई गाड़ी धोनी पड़ती है, कभी कभी इतना टाइम नहीं होता तो सिर्फ हवा ही मार लेते हैं। एयर कंप्रेसर का आइडिया तो मुझे Kia Sportage की वर्कशॉप पर जाके हुआ था। उससे पहले मैंने वैसे दराज डॉट पी के से ना ये एयर ब्लोअर खरीदा था इंगो कंपनी के ऑफिशियल स्टोर से। ना तो इसके अंदर सिर्फ एयर ब्लोअर है, इसके अंदर वैक्यूम भी है, लाइक ये वैक्यूम क्लीनर के काम भी आ जाता है। दराज डॉट पी के का एक्सपीरियंस अभी भी बेहतर नहीं हुआ और अभी भी इसके एक्सपीरियंस में आपको ऐसे फीचर मिलते हैं भाई, आपको यूज़ चीज़ को दोबारा पैक करके भेज देते हैं जो कि साफ साफ देखने से पता लगता है। अच्छी खासी मिट्टी जमी हुई थी ऊपर। ब्लोअर के साथ अच्छी खासी एसेसरीज आती हैं, एक मीटर का फ्लेक्सिबल पाइप भी आता है और जो मेन ब्लोअर है इसके साइड पे डायल होता है, उस डायल को आप घुमा के इसकी पावर सेट कर सकते हैं, कितना आपने इसका लेवल रखना है। और इसके साथ कुछ एसेसरीज हैं और इसमें एक बड़ी मज़े की चीज़ तो ये है कि इसको सिंपली आपने ट्विस्ट करना है और ये वैक्यूम से ब्लोअर में कन्वर्ट हो जाता है और इसको फिर दोबारा दूसरी तरफ रोटेट करेंगे तो ये दोबारा ब्लोअर से वैक्यूम में चला जाएगा। वैक्यूम मोड में जाने के बाद आपको नीचे एक डस्ट बैग लगाना होता है और डस्ट बैग खाली करने के लिए आराम से जिप खोलें, डस्ट बैग खाली करने, बड़ी कमाल की चीज़ है वैसे ये।
तो अब हम आ गए हैं वीडियो के थर्ड स्टेप यानी थर्ड फेज के अंदर, और इसमें हम बात करेंगे types of waxes and car paint care. In the simple words, जो वैक्स होती है ना, वो जिस तरह आप मोबाइल पे स्क्रीन प्रोटेक्टर लगाते हैं ना, ये बेसिकली आपकी गाड़ी के बॉडी पेंट के ऊपर एक स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा देती है। वैसे काफ़ी देर से मार्केट के अंदर ना लिक्विड वैक्स वाला एक ट्रेंड चल रहा है। वैक्सेस ज़रूरी नहीं है कि लिक्विड फॉर्म के अंदर हो, वैक्सेस में कितने डिफरेंट फीचर्स होते हैं इस पर हम बाद में आते हैं। लिक्विड फॉर्म से हट के आपको नई तरह की वैक्स दिखाते हैं। ये होती वही चीज़ है, बट ये इसकी जो है ना ये एल्यूमिनियम की डब्बी होती है और इसके अंदर जो है ना थिक क्रीम टाइप वैक्स होती है। और जो तीसरी तरह की वैक्स होती है ना, वो यार लिक्विड स्प्रे फॉर्म के अंदर होती है, और एक नए बंदे के लिए जिसने पहली दफ़ा वैक्स करनी है ना, उसके लिए स्प्रे फॉर्म वाली वैक्स यूज़ करना बहुत ही आसान है। आप नई गाड़ी हो या पुरानी गाड़ी हो, आप अगर झिझकते भी हो ना कि यार मुझे करनी नहीं आती, तो ये लिक्विड फॉर्म वाली जो वैक्स है ना यार, ये एक बच्चा भी कर सकता है। अगर तो वैक्सेस के फीचर की बात की जाए, एक तो वो आपके पेंट की प्रोटेक्शन देती हैं, दूसरा अगर इनके ऊपर ceramic wax लिखा हुआ है ना, इन वैक्सेस के अंदर होती हैं S I O two chemicals, यानी कि S I O two properties होती हैं इन वैक्सेस के अंदर। ये एक तो ज़्यादा थिक लेयर बनाती हैं, दूसरा अगर आपकी गाड़ी पे कोई चिकड़ वगैरह लग जाए तो वो आम वैक्स की निस्बत बड़े आराम से उतरता है, चाहे पानी के पाइप से आप गाड़ी क्यों ना धो रहे हो। मैंने तो इवन यहाँ तक ये भी महसूस किया कि अगर मेरी गाड़ी डस्ट से भरी हो ना और मैं कभी लॉन्ग रूट पे निकल जाऊँ लाहौर या गुजरांवाला, डेस्टिनेशन पे पहुंच के ऐसे लगता है जैसे कि मैं अभी अपनी गाड़ी धुलवा के लाया हूँ। वैक्स चाहें तो आप अपने शीशों पे भी लगा सकते हैं, बॉडी पेंट पे भी लगा सकते हैं और अपने एलॉय रिम्स पे भी लगा सकते हैं। और आम वैक्स की निस्बत जो ceramic wax होती है ना, वो आपकी जो बॉडी की सरफेस होती है ना, उसको बहुत स्लिपरी बना देती है। और इसी स्लिपरीनेस की वजह से ना ऊपर डस्ट टिकती है ना ऊपर चीकड़ टिकता है। स्लिपरीनेस की एग्जांपल लेनी है तो एक टेम्पर्ड ग्लास और एक आम प्लास्टिक के स्क्रीन प्रोटेक्टर से आप ले लें, आपको समझ आ जाएगी कि हाँ यार टेम्पर्ड ग्लास में ज़्यादा जो है ना हाथ स्लिप होता है as compare to a normal screen protector. Wax लगाने से पहले एक तो आपको गाड़ी को ना वैक्स रिमूविंग शैम्पू के साथ अच्छी तरह धोना होता है, फिर उसके बाद इसको अच्छी तरह ड्राई करना होता है, फिर आपको फाइनली लास्ट में वैक्स लगानी होती है ऊपर। अब नई गाड़ी को ना लगती वैक्स है, अगर एक दो साल गाड़ी पुरानी हो ना तो उसको पॉलिश होती है, फिर उसके बाद वैक्स लगती है। ये पहले की फुटेज है जब वैक्स नहीं लगाई थी, आप देखें जहाँ पे पानी टच कर रहा है वहाँ पे पानी फ्लोट कर रहा है, और ये बाद की फुटेज है जहाँ पे पानी टच कर रहा है ना वहाँ पे पानी मक्खियों की तरह उड़ रहा है। अब ये सेकंड रिप्ले है जहाँ पानी टच कर रहा है वहाँ पे फ्लोट कर रहा है, और अब आप देखेंगे नए रिप्ले के अंदर जहाँ पानी टच कर रहा है वहाँ मक्खियों की तरह उड़ रहा है, और एक थोड़ा सा क्लोजअप शॉट है। अब ये पानी को छोड़ के यहाँ पे डस्ट भी नहीं टिकती। इसके बाद मैंने एक नई वैक्स खरीदी थी, वो तो एक साल की गारंटी देती है, भाई एक साल तक ये प्रॉपर्टीज रहती हैं। अभी जो मौजूदा वैक्स थी ये कुछ छः माह की गारंटी देती है। वैक्सेस के ऊपर भी इंशाल्लाह मैं कभी ना कभी पूरा डिटेल से व्लॉग बनाऊंगा, उसमें जितने भी केमिकल्स अभी तक आपको दिखाए हैं ना उनका प्रैक्टिकल करके भी आपको इंशाल्लाह डिटेल से दिखाऊंगा। अब आपको थोड़ा सा बताते चले, इनविजिबल ग्लास का ये है विंड स्क्रीन क्लीनर। बेसिकली बाहर से विंड स्क्रीन साफ करना ना बहुत आसान है, असल बात होती है अंदर से साफ करने की। जब आपको सही तरह कॉर्नर्स में और एजेस में अपना हाथ घुसाना होता है ना, सही बाजू बंदे के थक जाते हैं। तो ये एक बड़ी शॉर्टकट है और बड़ी डिटेल से इन्होंने कुछ साथ एक्स्ट्रा माइक्रोफाइबर्स दिए हैं। कुछ होते हैं जिनके साथ आप केमिकल लगा के सफाई करते हो, कुछ होते हैं जिनको सिर्फ खाली बगैर केमिकल लगाए शीशा साफ करना होता है, कोई हाथों के निशान रिमूव करने, तो ये सिंपल वाला उसके लिए।
वैसे तो वीडियो बनाने को बड़ी लंबी वीडियो भी बन सकती है, तो ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का कॉर्डलेस पॉलिशर है और ये मैंने मंगवाया अली एक्सप्रेस से, बट मैंने इसके ऊपर कोई डिटेल से भी वीडियो नहीं बनाई, ना इसको प्रैक्टिकली यूज़ करके देखा और ना ही इसके बारे में मैं आपको कुछ रिकमेंड कर सकता हूँ। होपफुली इंशाल्लाह फरवरी मार्च के अंदर मैं इसके ऊपर भी एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एक वीडियो बनाऊंगा और सारे केमिकल्स को डिटेल से आपको शो करूँगा और प्रैक्टिकली आपको लगा कर भी बताऊँगा सारे केमिकल्स को। और ये कंपाउंड के बारे में भी इंशाल्लाह नेक्स्ट जो फरवरी मार्च में व्लॉग आएगा ना उसमें बात करेंगे। इसी तरह एक ये भी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की चीज़ है। बेसिकली बात इसकी भी हमने अगले व्लॉग के अंदर ही जाके करनी है, बट जस्ट आपको एक छोटा सा रिव्यू दे दूं। चाहे किसी के पास गाड़ी 10 लाख की है या 10 करोड़ की है, हर बंदा यही चाहता है कि यार मेरी गाड़ी हमेशा नई गाड़ी की तरह लगे और वो कभी भी गाड़ी की मेंटेनेंस पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। बट जो कार केयर इंडस्ट्री है ना, उन्होंने गाड़ी के हर पार्ट के लिए ना एक स्पेसिफिक केमिकल ज़रूर बनाया होता है। यार ये फ्रंट बैक विंडशील्ड होगी, साइड वाले शीशे हो गए, ये सिर्फ गाड़ी के ग्लास ऑब्जेक्ट्स के लिए केमिकल एक बना हुआ है। अब हम चलते हैं गाड़ी के आखिरी सेगमेंट की तरफ जो कि है इंटरनल केयर। ये जो भी आपने एक दो पॉलिशिंग मशीन और केमिकल्स देखे हैं ना, इंशाल्लाह नेक्स्ट फरवरी मार्च की वीडियो के अंदर आपको इसका प्रैक्टिकल बिफोर एंड आफ्टर करके भी दिखाया जाएगा। इंटरनल केयर के बारे में अगर सोचा जाए या देखा जाए ना तो इतने ज़्यादा केमिकल्स नहीं होते, इतनी ज़्यादा वैरायटी नहीं होती जितनी एक्सटर्नल केयर के लिए होती है, बट अंदर के लिए ना गैजेट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, जो इंशाल्लाह हमारा टेक रिव्यू आ रहा है ना इस हफ्ते, उसमें आपको देखने का मज़ा ही आ जाना है। बेसुस एक चाइनीज़ ब्रांड है, इनकी क्वालिटी सही तबाहियाँ उतारने वाली क्वालिटी है और इनकी प्राइसेस भी बहुत ज़बरदस्त हैं, मेरे हिसाब से बहुत मुनासिब है दूसरे ब्रांड्स के साथ अगर कंपेयर करें तो। बेसुस एक टेक कंपनी है और ऑलमोस्ट इनके 40 टू 50% प्रोडक्ट सारे कार गैजेट्स के रिलेटेड होते हैं। अभी तो आप जो देख रहे हैं वो बेसिकली कार फ्रेगरेंस है, ये एसी वेंट के ऊपर लगती है। अनफॉर्चुनेटली मेरी Kia Sportage पे ये पूरी नहीं आई, बट आप डायमेंशंस देख के खरीदिएगा। अगर आप बेसुस के ऑफिशियल स्टोर पे जाए ना जो अली एक्सप्रेस के ऊपर है, उधर आपके 15 से 20 मिनट कहीं नहीं गए। और मेरे पास अपनी पसंद के इनके तमाम गैजेट्स हैं और उन सभी की क्वालिटी और प्राइसेस यार उनका कोई जोड़ नहीं है। यार जब से मैंने chemical guys की ये सिग्नेचर सेंट खरीदी है ना, उसके बाद मैंने कोई फ्रेगरेंस नहीं खरीदी। एक तो ये बॉटल में लिक्विड बहुत ज़्यादा, दूसरा बहुत कमाल की फ्रेगरेंस है। फ्रेगरेंस के बारे में आपको इंस्टाग्राम जो है ना yesinpakistan वाला, उस पर आपको डिटेल से बताऊंगा इसको लगाते कैसे हैं। और यार ये जो chemical guys का नॉनसेंस इनविजिबल सुपर क्लीनर है ना, ये बेसिकली इसके लिए मैंने काफ़ी वेट किया, फिर जाकर चलो ये मार्केट में भी आया। यार आप इसकी जगह तो वाइप्स भी यूज़ कर सकते हो, बट इससे ज़रा वाइप्स एक्सपेंसिव पड़ते हैं। इसको आपने जहाँ पे गाड़ी की पॉकेट्स के अंदर या अपने डैशबोर्ड पे सफाई करनी है उसके लिए कमाल की यार ऑल इन वन चीज़ है ये। यार ये chemical guys का ना सिल्क शाइन ड्रेसिंग है। जैसे अभी आपने पिछले फेज में देखा ना गाड़ी के बॉडी पेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए केमिकल्स होते हैं, वैक्सीज होती हैं, इसी तरह यार ये गाड़ी के अंदर जो प्लास्टिक पार्ट्स हैं जैसे डैशबोर्ड, आपका स्टेयरिंग, दरवाजे, उनके ऊपर ज़रा नई गाड़ी वाली लुक देने के लिए बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो है ना ये ड्रेसिंग, और इसके ऑनलाइन बड़े अच्छे रिव्यूज़ हैं। chemical guys जो है ना मेरा कार केयर इंडस्ट्री में सबसे पसंदीदा ब्रांड है और यार मैंने इसके लिए ढाई सौ रुपये का स्टिकर भी खरीदा था। कार केयर का शौक वैसे मुझे 2020 में आया था और अब मैंने अपनी स्टिकर वॉल पे इसका भी स्टिकर लगा दिया। ये इस वीडियो के आखिरी फेज़ का आखिरी प्रोडक्ट है। इन शॉर्ट जस्ट आपको इस गैजेट के बारे में बताऊँ ना, तो आपने गाड़ी में अक्सर होता है ना कि कभी कभी आपको शक होता है कि यार मैंने गाड़ी गलत ना पार्क करती हो, तो मैं अपना नंबर लिख के छोड़ जाता हूँ, हो सकता है कोई मुझे कॉल कर ले, इससे पहले मेरी गाड़ी ना कोई उठवा दे।
ये तो जस्ट एक इमेजिनरी प्रोडक्ट था, इससे पहले तो मैं पर्ची पे नंबर लिख के छोड़ देता था। तीन मैग्नेटिक नंबर पैड्स आपको मिलते हैं, हो सकता है अगर आपका बहुत ही कोई गोल्डन नंबर है तो एटलीस्ट एक नंबर आप नौ दफ़ा रिपीट कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो और ये थे आपके भाई के शौक। अगर आपको यार ये वीडियो पसंद आई और अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो thank you so much. Video को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। अब आपसे होती है अगले टेक रिव्यू 14.0 पे मुलाकात, इंशाल्लाह फ्राइडे या सैटरडे को। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।